हम बिना तंदूर के ही tandoori roti बनाएंगे, वो भी बहुत आसान तरीके से और बहुत क्रिस्पी और अच्छी लगती है। जैसे हम बाहर खाते हैं ना, बिल्कुल वैसा वाला ही टेस्ट आएगा। नमस्ते Neelam kitchen se मैं नीलम, स्वागत है आपका आपकी ही चैनल में। चलिए फिर आज की ये रेसिपी शुरू करते हैं। tandoori roti बनाने के लिए मैंने ढाई कप आटा लिया है। आ, आटा सही रहता है, मैदा कम ही यूज करना चाहिए, इसलिए मैं मैदा नहीं कर रही। जब आ, अब इसमें हम क्या करेंगे, थोड़ा सा एक चम्मच चीनी डाल दी, खड़ी चीनी डाली और आधा चम्मच नमक डाल दिया और एक चम्मच बेकिंग पाउडर और आधा चम्मच सोडा डाल दिया, खाने वाला जो सोडा होता है ना उसको डाल दिया। इन सबको अच्छे से मिला लिया है। अब इसी में आप इसी टाइम पे या तो आप रिफाइंड या ऑयल जो भी डालना वो डाल सकते हो और फिर उसको भी मिला सकते हो। और ये आधा कप दही ले लिया, तो इसमें क्या है कि अच्छे से ये बन जाएगा। आप ना एक सिंपल तरीके से भी बना सकते हो, जो roti का आटा लगाते हो ना, अगर roti का आटा लगाए उससे भी आप नान बना सकते हो। ये थोड़ा सा और ज़्यादा वैसे ही वाला टेस्ट लाने के लिए थोड़ा सा इसमें ये सारी चीज़ें ऐड की हैं। अगर बेकिंग पाउडर बेकिंग सोडा नहीं है तो आप क्या कीजिए, इनो का पैकेट डाल दीजिए। अगर कुछ नहीं डालना तो नॉर्मल आटा ही गूंथ के बना सकते हो। अब ये पानी लेके जैसे हम roti का डोर लगाते हैं ना, वैसे को वैसे ही डोर लगाना, बहुत पतला नहीं और बहुत टाइट भी नहीं, नॉर्मल ही हमें इसे आटा गूंथना है। तो इसको आप अगर जल्दी इसको बनाना चाहते हैं तो क्या कीजिए, थोड़ा सा गुनगुना पानी लेके गूंथ लीजिए। अगर आपके पास टाइम है एक आध घंटे का तो आप एक काम कीजिए, इसको गूंथ के और फिर ढक दीजिए। अब ये देखिए मैंने पहले नहीं ऑयल डाला था, बाद में ऑयल डाल के इसको अच्छे से मसल लिया। और इसको आटा को ना पाँच मिनट लगे इसको अच्छे से तैयार करने में। ये देखिए अब इसके ऊपर से थोड़ा सा ऑयल लगा दिया और फिर इसको हम ढक के एक घंटे के लिए रेस्ट करने देते हैं। एक घंटे बाद फिर हम इसको देखेंगे। आपको अगर जल्दी है तो थोड़ा सा और गुनगुने पानी से गूंथ लीजिए। और ये डो ना बहुत अच्छा, देखिए कितना सॉफ्ट है ये। और फिर इसको हाथ से अच्छे से थोड़ा सा पंच करके और अच्छे से मसल दीजिए। इससे ना बहुत अच्छा आटा, जितना अच्छा आटा रहेगा उतनी अच्छी roti ही रहेगी वो तो। देखिए अब इसको मैं थोड़ी देर और कर लेती हूँ। ये हमारा tandoori roti के लिए आटा तैयार हो चुका है। अब देखिए तब तक ये कुकर को प्री हीट करने के लिए रख दिया। उल्ट उल्टा करके आप चाहो तो कुकर में भी या फिर कढ़ाई में भी आप बना सकते हैं। कढ़ाई का भी मैं बताऊंगी अभी रख के कि कैसे बनाना है। प्री हीट हमें इतना करना है, जैसे हम आगे से जब वो कुकर गर्म होगा ना तो हम जैसे हाथ भी करेंगे ना तो उसमें झार टाइप की आने लगे, मतलब गर्माहट हो, तब समझ जाना कि आपका कुकर अच्छे से गर्म हो चुका है। और प्री हीट के ऐसा है कि आप तेज़ फ्लेम में भी कर सकते हैं और मीडियम में, तो ऐसा नहीं है टाइमिंग का कुछ वो है। अब हम देखिए हम हमने इसके पेड़े बना लिए। अब हम इसको ना दो तरीके से बना सकते हैं। देखिए ये हाथ से, वो लोग ना हाथ से ही बनाते हैं, आपने देखा होगा बाहर जब tandoori roti खाई होगी ना, वो लोग हाथ से ऐसे करते हैं। तो ये क्या कीजिए, हाथ की हथेली से पहले, फिर उसके बाद ये फिंगर से करते जाइए, तो ये बड़ी होती जाएगी और अच्छे से आराम से बन भी जाती है। और एक ये तरीका अगर आपको ये नहीं आएगा तो फिर हम आपको दूसरा तरीका भी बताते हैं। देखिए ये आराम से बन गई, ये देखिए ऐसे ही बस बना बनाना है हमें। जब तक कुकर प्री हीट हो रहा है तब तक उसमें हम चार पांच तो लग ही जाएंगे। तो देखते हैं हम अभी जब तक तीन चार बना के रख लेते हैं और ये इसको आराम से कर लीजिए।
अब ऐसे ही करके पहले हाथ से थोड़ा सा पेड़ा बड़ा कर लीजिए ऐसे करके, और फिर इसको ऐसे फिंगर से और हथेली से ऐसे करके बढ़ाते जाइए। ऐसे बना के देखिए, बहुत अच्छा लगता है ये, ट्राई ज़रूर कीजिए। और फिर नहीं तो सिंपल वाला तरीका तो फिर है ही, आप जैसे रोटियां बनाते हो वैसे ही बना दीजिए। उसको भी मैं बना के दिखाऊंगी कि कैसे आराम से बन जाती हैं। तो ये देखिए हमने ऐसे करके बना लिए। साइज़ हर, हर तरीका है कि ऐसा नहीं बिल्कुल। अब ये देखिए जो बेलन है और उससे हम इसको आराम से जैसे रोटी बेलते हैं ना वैसे ही बेलना है। इसमें आटा आटा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, आराम से ऐसे ही फिर उसकी हथेली से थोड़ा सा कर दिए तो वही वाला आ गया है। ये हमने बना के रख लिए, चार बना ली। अब ये कुकर की जो रखा था ना प्रीहीट, गैस बंद करके हम कुकर को साइड में ही रख लेंगे। और ये गर्म बहुत है इसलिए बहुत संभल के करना। एक हाथ से कुकर को जो है ना उसको पकड़ लेती हूँ और दूसरे हाथ से इसको आराम से चिपकाती जा रही हूँ। अगर आपको लगे कि वो सही से चिपक नहीं रही या निकलने का है तो आप एक काम कीजिए, थोड़ा सा ना पानी लगा लीजिए एक साइड, जिस तरफ से आपको चिपकाना उस तरफ थोड़ा थोड़ा पानी करके फिर चिपका दीजिए। ये इसमें वैसे ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आपको लगे कि नहीं निकल जाएगी तो आप ऐसे कर लीजिए, आटा का डोर के हिसाब से रहता है। तो ये मैं ऐसे करके सारे चिपका लिए। जो इसका पकड़ने वाला होता है ना उसको पकड़ के ही मैं कर रही हूँ कुकर का स्टैंड। अब फिर गैस जला के ये स्लो में ही पकने दूंगी। स्लो से पकने से क्या होगा, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। ये तब तक सारे पेड़े बना लिए। अब आप कढ़ाई के बताती हूँ, जैसे आपकी ये कढ़ाई है तो ये आप इसमें सीधे भी रख के पका सकते हैं या फिर ऐसे उल्टा करके भी पका सकते हैं। उल्टा रख के पहले कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लीजिए, फिर ऊपर से जो आपने रोटियां बनाई हैं उनको चिपका दीजिए और फिर जब वो ऊपर से अच्छे सिक जाए तो आप ऐसे करके सेक भी सकते हैं। आप तवे में भी बना सकते हैं, जैसे मैंने आपको एक नान की रेसिपी शेयर की थी ना, बिल्कुल वैसे ही आप इस तंदूरी रोटी भी बना सकते हैं। ये देखिए मैंने उसको देखा है, ये सीख गई है थोड़ी थोड़ी। अभी इसको और क्रिस्पी बनाना है, इसलिए इसको थोड़ा सा ना पलट पलट के ऐसे साइड से कुकर को घुमाते हुए और सेक लेते हैं। देखिए ये कितना अच्छा कलर आ रहा है, मतलब और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। अगर आपको सॉफ्ट वाली नान पसंद है तो आप कीजिए, तो मीडियम फ्लेम करके उसको कर दीजिए। मैं स्लो फ्लेम में ही पका रही क्योंकि क्रिस्पीपन जो इसका आता है ना वो मुझे बहुत अच्छा लगता है। आप इसको बना के ज़रूर देखिए, इसको बनाने में भी टाइम नहीं लगता और ये आसानी से फिर निकल भी जाती है। अगर आप थोड़ा सा ज़्यादा पानी लगा दोगे ना थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन ऐसे तो ये आराम से निकल जाएगी। और देखिए अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा सा और कहीं है तो आ, और ब्राउननेस पीछे से भी लाना है ना तो थोड़ा सा ऐसे कुकर को घुमा के और ज़्यादा क्रिस्पीपन उसमें ला सकते हैं। थोड़ा सा घुमा के ना और भी ज़्यादा इसको सेक लिया है। देखिए ये कितना अच्छी से हो गई है, दोनों साइड कितना अच्छे से सिक गई है। हमारी तंदूरी रोटी बिल्कुल तैयार है। आप इसको दाल या सब्जी या किसी के साथ भी आप खाइए, बहुत अच्छा लगेगा। इसको बना के ज़रूर देखिए। आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया तो कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फिर हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।